मुझे लगता है शायद Budget ना उन्होंने ढंग से सुना, ना उन्होंने ढंग से पढ़ा। जब तक चीन की वो बात करते हैं, शायद उनको उनके अपने परिवार का इतिहास पढ़ना चाहिए कि चीन के साथ उनके परिवार के कैसे घनिष्ठ संबंध रहे। ये भी कहना उचित है कि प्रधानमंत्री अगर देश के जवान के साथ दिवाली जैसा पर्व मनाते हैं, जिसमें देश के प्रतिनिधि बन के वो देश की फौज को ये कहते हैं कि उत्सव के माहौल में हम भी बॉर्डर के साथ आपके साथ खड़े हुए हैं, तो मुझे लगता है ऐसे देशव्यापी कहीं ना कहीं एक धारणा या फिर एक फीलिंग को व्यक्त करने के लिए जो प्रधानमंत्री जी जाते हैं, उसकी अवहेलना अगर Rahul Gandhi करते हैं तो मुझे लगता है बड़ी बचकाना पॉलिटिक्स है। मुझे लगता है हर देशवासी को गर्व होता है, उत्सव का माहौल वो होता है, दिवाली का पर्व वो होता है जिसमें हर देशवासी अपने परिजनों के साथ होता है। अगर देश के प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि मेरे लिए सरहद पे खड़ा वो सैनिक मेरा परिवार है, तो इससे किसी को भी आपत्ति नहीं होनी चाहिए। लेकिन आपत्ति निश्चित रूप से उनसे होती है, उनकी होती है जो ओछी राजनीति में विश्वास करते हैं, जैसे कि श्री Rahul Gandhi.